One card के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा, ये कार्ड मार्केट का सबसे अच्छा क्रेडिट कार्ड चल रहा है 2023। तो इस कार्ड को मैंने 2022 में लिया था। लेने के कुछ महीनों के बाद मैंने इस क्रेडिट कार्ड को क्लोज करवा दिया था। वो मेरे कुछ निजी कारण थे। मुझे ऐसा लगा कि यार ये कार्ड जिस यूज के लिए मैंने लिया है वो उतना यूज नहीं हो रहा है, तो मैंने इस कार्ड को बंद करवा दिया। और जो एफडी का अमाउंट था, मैंने एफडी बेस पे ये क्रेडिट कार्ड लिया था और जो एफडी का अमाउंट था वो मेरे खाते में सात दिन के अंदर मेरे ओरिजिनल अकाउंट में आ चुके थे। 2023 में मेरे को लगा यार ये क्रेडिट कार्ड में कुछ ऐसे चेंजेस हुए हैं जिसको देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि यार ये कार्ड मेरे पास होना जरूरी है। तो मैंने इस क्रेडिट कार्ड के लिए रीअप्लाई किया तो मुझे कुछ ऐसी शॉकिंग बातें पता चली जिसको देखकर मैं खुद चौंकना रह गया और आपको ये बातें जरूर पता होनी चाहिए। तो मैं ये कार्ड दोबारा नहीं ले सकता। One card की टीम का कहना है कि यदि आप इस क्रेडिट कार्ड को एक बार क्लोज करवा देते हो किसी भी कारणवश, तो आप फिर One card में अपना अकाउंट नहीं बनवा सकते। ऐसा क्यों है, उनके पीछे कोई भी कारण नहीं बताया उन्होंने, और ना ही कोई टाइम दिया है कि आप छह महीने के बाद भी अकाउंट ओपन करवा सकते हो, एक साल के बाद ओपन करवा सकते हो। उन्होंने कहा कि आप लाइफ टाइम One Card में अकाउंट ओपन नहीं करवा सकते। मैंने उनका One Card का ऐप डाउनलोड किया, उसके बाद में अपनी इन्फॉर्मेशन डाली, लेकिन मैं होम स्क्रीन पे पहुंच नहीं पा रहा हूँ। वहां पे एक एरर आ रहा है जो मैं आपको स्क्रीन पे बता देता हूँ। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। और कोई भी यदि आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो उसे क्लोज करवाने के बाद उस कंपनी के रूल आपको जरूर पढ़ लेने चाहिए। क्या वो एक बार बंद होने के बाद में आपको अकाउंट रीओपन करने देंगे या नहीं देंगे, क्योंकि कोई भी क्रेडिट कार्ड अभी बुरा हो सकता है लेकिन आने वाले समय में कुछ ऐसे चेंजमेंट करके वो मार्केट का टॉप लीडर बन सकता है। तो यदि आपके पास अभी क्रेडिट कार्ड है और बाद में आपने क्लोज करवा दिया तो आपको तो पता होना चाहिए ना कि अब उसे ओपन करवा सकते हैं या नहीं करवा सकते। तो ऐसी बैंकिंग रिलेटेड इंफॉर्मेशन के लिए Banking Easy को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।